पूर्णिया का नेवालाल चोक इन दिनों तरह तरह की घटनाओं और दुरघटनाओं को लेकर काफी कुख्यात हो गया है जिससे समाजिक लोगों में इस तरह से दहसत वियापत है कि साम के बाद लोग घरों से निकलने में भी कत्रा रहे हैं यहां चोरी, लूट, डकेदी, सडक, दुरघटना, गोली, फाइरिंग, रंगदारी एवंग सरावियों का तंडव आम बात है अस्थानी लोगों के मताबिक इस चोक के आसपास कुछ न कुछ होते रहना आम बात हो गई है जिससे आम आदमी और वेवसाई सबसे ज़्यादा प्रभावीत हो रहे हैं और पुलिस से जब सिकायत की जाती है तो केवल जाच परताल कर कारवाई का भरोसा मिलता है कि तु सक्त कारवाई नहीं होने के कारण घटनाय रुकने का नाम नहीं ले रही है दरसल इन बातों को लेकर उस वक्त आक्रोशित लोगों ने बोलना पूट गया और मीडिया को सामने देखकर अपना भडास निकालना परारम कर दिया इस दर्मियान सबसे पहले सोन गंगा जविलर्स के मालिक रंजित कुमार ने बताया कि बीती रात चोरों ने उसकी दुकान का दिवार में सुरंग बनाकर करीब धाई लाक के जेवरात की च अब देखते हैं कि के मारी पुरा खुला हुआ है दस इंची के देवाल पुरा तोरूर के पुरा समान उमान जो भी ठा एक भी समान नहीं चोरा सब ले गिए कितने की चोरी हुई है और क्या सब चोरी हुई है तो अड़ाय लाक की चोरी हुई है इस से पहले भी इस तरह के घटने दर हुआ है क्या नई स्थे पहले परशू जो है यहाँ पे गोली दोली चला है जुकंदर पे पुछने वालाल चाकपर कभी गोली चलती है कभी चूरी होती है क्या इस तरह की चीज़ें बराबर हो रही हैं बढ़ावर होते ज़ता है सब पुलिस को इंफर्मेशन दिया है अप लोग अभी मरंगा थाना में किया है एसपी सरकोफन किया है आएस बढ़ावा हुआ आए भी है जाट परतल कर रहे है वहीं एक और वेक्ति ने बताया कि महज दो दिन पूर्व उसके बेटे से पिंटू सिंग नामक सक्स ने अपने दोस्तों के साथ रंगदारी मांगने के करम में गुली चरा दी थी जिससे उसका बेटा घायल हो गया था और अस्थानी ये लोगों ने उस वेक्ति को पकड़ कर पुलिस के हवाई गिया पुलिस के नजर में ये चीज नहीं है परसासन के नजर में सब कुछ आए है दिया गया है हम लोग अशी मोटसागीर सब दोकंदार गया थाना पर गय थे वह तो आववेतन लिखाया है प्री परसासन कगा कुछ करता है इसके बाब जुद चुल नहीं हो रहा है ना चुल नहीं हो रहा है अचे ये बताईए इस तरह की घटना से क्या लोग सहमे हुए हैं डरे हुए हैं तो यह पुलीस क्या कर रही है पूलिस कारवाई कर रही है तो घटना रुग रही है क्या है नहीं घटना कहा रुगा रहा है या रुका हुआ है या बढ़ता जा रहा है दिन में परषो हुआ है फेले बीज तरह सा कुछ न कुछ होते रहता है क्या पहले भी इस तरह से कुछ हुआ है इस से पहले तो पता नहीं क्या हूं को नहीं पता है परसु गोली चला है परसु पकर के भी ले गिया उसको जो लड़का गोली चला या तो इस चोके पर फिर आज ये रात में चुड़ी हुआ जोगों में इस तरह की घटना को लेखर के किस तरह का महूल है? महुट तो बहुत अपर बीज्ल ना आपनो है। जो पुरा डरा हुआ रहता है। कि क्या क्या है। इस पीस साथ से कुछ कहना चाहेंगे आप लोग। जो भी गटना हो रहा है उसको रुका जाए इसके लिए जो भी साब अच्छा थना प्रपाड़ी हो जो भी रहा है जी सर बहुत अच्छा सर तो भी साब बहुत अच्छा राना चाहिए ताकि आदमे का मन में भाय नहीं हो पिकरगेट में क्या होने वाला है और मरंगा थाना पुलिस से या एरिया नहीं संभल पा रहा है इसलिए यहां विसेश पुलिस चोकी एवंग ट्रेफिक पुलिस चाहिए वहीं अस्थानिय कई लोगों ने भी नेवालाल चोक को काफी को ख्याद उताते हुए कहा कि यहां तरह तरह की घटनाए लगातार होना आम बात है जिससे वेवसाई सबसे ज़्यादा दहसत में है कहेंगे किस तरह की घटना ने भालाल चोक पर हो रही है इन दिनों आज हम लोग परिशान हैं आए दिन इस चोख पर को इसाथ सुविधाय नहीं चुकि एक दिन में कम से कम हम समझते हैं कि 40,000-45,000 के आदमिन संख्यां आना जाना इने इस पार होता है लोगों को वहां पर वह सुविधाय होनी चाहिए था कि लोगों को कम सकम जाने आने में काम मुई थी उसमें सारे परसासन के लोग थे डियस्पी साहब भी थे उसमें हम लोग रखे थे उनके बीच कि सर यहां पर एक पुलिश चोकी दिया जाए जो कम सकम घटना भी कुछ कम होगी और यहां पर एक ट्राफिक पुलिश मिले जो लोगों को जाने आने में भी सु कि बहुत बहुतों बार इसा हुआ है लगातार हो रही है ऐसे तो यह चोक कुख्यात हो जाएगा के नाम में तो अभी है ही देख रहे हैं हर देगा बराबर पेपर में नाम आ रहा इस तरह का लेकिन हम लोग यही परजासन से मांग करेंगे आप सबों से मेडिया वाय से भ कम से कम पुलिस चोकी होने चाहिए ट्रैफिक पुलिस होने चाहिए जो लोगों के कम सकम अमन चैज से रह सके कुछ सुविधा होगा लोगों को भी कुछ हिंमत होगा लोग यहां का दासत में रहते हैं हर हमेशा दासत रहते हैं कम क्या घटना घटेगी यह दासत में रहते पूरा कुख्यात सब तरह से कुख्यात हो गया है सुन गंगा दुकान में हुई चोरी की घटना को लेकर अस्थानिय लोगों की मांग पर पुलिस ने खोजी कुत्ते के सहरे जाज परारम कर दी है किन्तु यह कहना कठीन है कि पुलिस इस खोजी कुत्ते के सहरे भी चोरों तक असानी से पहुंच पाएगा और लगातार घट रही घटनाय रुक पाएंगी क्योंकि इससे पहले भी इस तरह की कई घटनाओं पर अदमी भी हैं उनका विशर्म से कहीं अगर बात होती है तो उनका विशर्म से सर जुख जाता है कि हम लोग कहा आके बस गया है ऐसा दस साल बारा साल कबल पहले नहीं था दस बारा साल में इतना आतंक बड़ा हुआ इतना गोली बारी चलती भी है प्रसासन को फोन भी करता प्रसाशन को बताना चाह रहा है तो उस तरह का बुलेट में जो लग रहा है या जो भी है उस पर परतिबंद क्यों ने लगाते हैं डिटीओ तो कहते होगे हल्मेट चेकिंग करो ये करो उस ताइब का जो अगर चीज है तो वह कानून में लाओ उसको बंद करवा ताकि आप पूरा तराजती जिल रह थे हर अली के जेहन में डरा हुआ रहता है हाँ सब कोई सब डरा हुआ हुआ राता ह्या कि यह कि रोट पे जो निकलता है करो आना नहीं चाहता है आपको तो नेवारी सब्सुन करके लोग बहार ना का चाता है कौन ऐसी स्थिति क्यों हो गई यह जो लोग यहां राना नहीं चाहता है डरा हुआ रह रहा है अपना इसलिए हो गई है प्रसाशन का मौन है प्रसाशन का कहीं ने कहीं कमी है एकसपर्स एकसपर्स थानेदार या जो भी पुलिस कप्तान यहां वो और से कवल अच्छा है इससे पहले तो ऐसी इस्थिति आ थी कि लोग फुल्निया में सामें डरे रहाते थे ये कप्तान को हमें जो जनकारी है तीन दिन के लिए कोई कट्यार में कराई हुए तीन दिन के लिए को चार्ज में दिया गया था कटियार को सहित के दिया गया था चुकि इपरवार में आये थे और इनसे आसावीद करते हैं अभी कुछ दिन पहले कृष्णा इंटरप्राइजेज में इसी घटना हुई हम लोगों ने चरनबध आंदोलन किया धरना दिया पूरा पोटेस्ट किया उसके अमल किये और उसका कारगर थी रिजल्ट भी आया पकड़ाया भी बैंक में भी रिकबरी हुआ इस घटना के बारे में जो मुख्यां जी के बाद आज हुआ हुँ है हम यही मांग करेंगे एक्सपर्ट कुता हो जी जो भी एक्सपर्ट से एक्सपर्ट उनका पर विस्शेश धियान देकर और स समाजिक लोगों के विरूद सक्त कारवाई करने के तभी लगातार घट रही घटनाओं पर विराम लगेगा और और समाजिक तत्तों में कानुन का भैवी पैदा हो पाएगा कोशी आलोक के लिए संजे कुमार की रिपोर्ट